दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे Army clerk कैसे बने 2022 में। अगर आप भी 2022 में Army clerk बनना चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखें। आपको पता होना चाहिए कि कितनी उम्र आपको 2022 में देनी पड़ेगी, कितनी लंबाई और कितनी पढ़ाई और कितनी दौड़ आपको लगानी पड़ेगी Army clerk के लिए। दोस्तों, Army clerk की जो जॉब है आर्मी में सबसे अच्छी मानी जाती है, क्योंकि Army clerk का जो काम होता है बहुत ही अच्छा काम होता है। इसमें सैलरी भी बहुत अच्छी मिलती है और काम भी बहुत अच्छा होता है। अगर आपने पहले कभी भर्ती देखी है तो आपने भर्ती में देखा होगा कि जो कंप्यूटर पे बैठे होते हैं वो Army clerk होते हैं। अगर आपको भी Army clerk बनना है तो वीडियो को पूरा देखें, आपको हम पूरी जानकारी देंगे कि Army clerk 2022 कैसे बने, आर्मी की जो क्लर्क की भर्ती है उसमें आपको कितनी उम्र, लंबाई, दौड़ और दोस्तों कितनी पढ़ाई आपको चाहिए। वीडियो को पूरा देखें, Army Dost चैनल को सब्सक्राइब करें। भर्ती जब भी कोई भी राज्य की आती है तो मैं तुरंत आपको बता दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। हमारे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उधर जुड़ जाइए। कोई भी भर्ती आती है हम उधर भी आपको बता देते हैं और Army Dost चैनल यूट्यूब पे भी वीडियो डाल देते हैं, तो आप Army Dost चैनल को भी सब्सक्राइब करें, Telegram channel पे भी जुड़ जाइए और इंस्टा पे भी हमारे साथ जुड़ जाइए। कोई भी अपडेट आती है तुरंत मैं उधर आपको बता देता हूँ। चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, छोटी सी वीडियो है, वीडियो को लाइक करना। चलो दोस्तों आपको जानकारी देते हैं Army clerk की। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे Army clerk की दौड़ के बारे में। अगर आप रनिंग करते हो, अगर क्लर्क की भर्ती देखना चाहते हो तो आपको पता होना चाहिए कि कितनी आपकी दौड़ होगी। दौड़ की बात करें तो दोस्तों 1600 आपकी दौड़ होगी, 1600 आपकी दौड़ होगी। अगर आप 5:30 के अंदर आते हो, 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर आते हो तो आपको फर्स्ट ग्रुप में रखा जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको दोस्तों सेकंड ग्रुप में रखा जाएगा। अगर आप 5:45 तक पहुंचते हो तो आपको सेकंड ग्रुप में रखा जाएगा। आपकी 1600 रनिंग होगी, 5:45 में आपको कंप्लीट करनी है 1600 रनिंग। उसके बाद दोस्तों आपके बीम होंगे पुशअप, ठीक है, जहां पर 10 पुशअप होंगे। नंबर आपको नहीं दिए जाएंगे क्योंकि क्लर्क के लिए नंबर मैटर नहीं करते हैं। उसके बाद 9 फीट जंप होगा और बैलेंस भी होगा, जिंक जिंक बैलेंस भी होगा, ये आपका फिजिकल होगा। उसके बाद बात करते हैं हाइट के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों उम्र के बारे में कि 2022 में क्लर्क के लिए कितनी उम्र चाहिए। साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष, ठीक है, साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष। एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे, एक अप्रैल 2005 के अंदर अगर आपकी एज है तो आप क्लर्क के लिए जा सकते हो 2022 में। उसके बाद हाइट की बात करें तो दोस्तों सभी राज्यों के लिए, ऑल इंडिया का कोई भी राज्य है, अगर आपका कोई भी राज्य है तो आपको हाइट देनी होगी 162 सेंटीमीटर, ठीक है, कोई भी राज्य है आपका, ठीक है। अगर जैसे कि दोस्तों लद्दाख है उनकी कम होती है, इससे ज़्यादा हाइट आपकी नहीं होगी, इससे कम ही आपकी हाइट होगी, ठीक है। जैसे सभी राज्यों के लिए क्लर्क की जो हाइट रहती है सेम रहती है, सबको एक ही हाइट देनी देनी पड़ती है 162 सेंटीमीटर। अब बात करें दोस्तों चेस्ट की, सीना कितना सीना चाहिए, 77 आपको चेस्ट चाहिए नॉर्मल, और 5 का फुलाव चाहिए, फुलाना भी आपको पड़ेगा, ठीक है, सीना अपना। उसके बाद बात करें qualification, पढ़ा लिखा कितना होना चाहिए। सबसे पहले 12वीं पास आपको होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अगर आपने हिंदी है आपके पास, जो भी इंग्लिश है, बायो है, साइंस है दोस्तों, हर सब्जेक्ट में आ, आपके पास दोस्तों 50 परसेंट होने चाहिए, ठीक है। हर सब्जेक्ट में 50 परसेंट होने चाहिए टोटल जो आपके मार्क्स चाहिए, ठीक है। टोटल जो मार्क्स चाहिए दोस्तों आपके पास 60 परसेंट होना चाहिए, ठीक है। देख लीजिए दोस्तों, ये आपकी है दोस्तों क्वालिफिकेशन। अगर हिंदी है, बायो है, मैथ है, कुछ भी है, टोटल 60 परसेंट नंबर होने चाहिए, हर सब्जेक्ट में 50-50 होने चाहिए। यह है क्लर्क की qualification, age, height. वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, भर्ती की जानकारी के लिए Army Dost चैनल को सब्सक्राइब करना है। जय।